नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Indian Gardening चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे मशरूम के बीज तैयार करने की विधि। जी हाँ दोस्तों, मशरूम का जो स्पॉन है जो आप देख पा रहे हैं मेरे हाथों में, ये कैसे तैयार किया जाता है, इसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जानकारी दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ध्यान से देखें और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों अभी जो स्पॉन तैयार हो रहा है ये है ऑयस्टर मशरूम का स्पॉन, लेकिन ऑयस्टर मशरूम या Button Mushroom दोनों के लिए आपको सेम विधि अपनाना होगा। तो उसके लिए आवश्यकता पड़ेगी आपको गेहूं की। जी हाँ दोस्तों, गेहूं को यदि आप एक किलो गेहूं लेते हैं तो ठीक उसमें एक लीटर पानी मिलाना है और उसे 20 मिनट तक किसी ओपन बर्तन में यानी खुले बर्तन में आपको मध्यम आंच पे लगभग 20 मिनट तक उसे पकाना है, ताकि गेहूं आधा पके और आधा कच्चा ही रहे। पूरी तरह से पकना नहीं चाहिए। यदि आप कुकर में इसे पका देंगे 20 मिनट तक तो ये बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। गेहूं को उबालने के बाद ठंडा होने के लिए आपको फर्श पे इसे फैला देना है। एक घंटा तक फैला के रखना है ताकि ये ठंडा हो जाए और गेहूं की ऊपरी सरफेस से नमी ख़त्म हो जाए। और अभी जो आप ये दो चीज़ देख पा रहे हैं, ये मेरे पास है कैल्शियम सल्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट। जी हाँ दोस्तों, आप यदि मात्रा की बात कर लें तो एक केजी गेहूं के लिए 20 ग्राम कैल्शियम सल्फेट और 20 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आपको आवश्यकता होगी। और उबले हुए गेहूं को ठीक उसी मात्रा में यदि आप दो केजी रखते हैं तो दोनों कैल्शियम सल्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट 40-40 ग्राम आपको लेना होगा। तो इसी मात्रा में आप चाहे जितना गेहूं लिया है उसी के हिसाब से आपको ये दोनों चीज़ लेना है। और उस गेहूं को जब ठंडा कर लिया है, उसकी ऊपरी सरफेस से पानी बिल्कुल हट चुका है, तो उसे डाल करके और अच्छी तरह से इसे मिला लिया जाता है। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि गेहूं में अभी कैल्शियम सल्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट मिलाया जा रहा है। मिलाने के बाद बारी आती है इसकी पैकेजिंग की। तो जी हाँ दोस्तों, इसकी पैकेजिंग के लिए इसमें प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है और उसमें बहुत अच्छे बीज भी तैयार होते हैं। तो सबसे पहले किसी मात्रा से आप इसे चाहें तो 200 ग्राम का, 400 ग्राम का या 1 केजी तक का भी आप तैयार कर सकते हैं। यदि उससे ज़्यादा बड़ा पैकेट रखेंगे तो फिर आपको दिक्कत होने लगेगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एक 400 ग्राम के माप का एक डब्बा बनाया हुआ है और इसी के हिसाब से पैकेटिंग किया जा रहा है। ये सभी जो तैयार किए गए जो गेहूँ हैं उसे अलग-अलग पैकेट में भर के रख दिया जाएगा। दोस्तों अभी जो आप देख पा रहे हैं कि पैकेट को यहाँ पे डबल किया जा रहा है, यानी कि पहले से जो बीज का पैकेट तैयार किया गया था उसमें जो पॉलीथीन कवर है ये दोबारा लगाया जा रहा है। इसके पीछे कारण ये है कि इसे अभी आगे बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना होता है, तो इस बीच में यदि इसे निकालने या कैरी करने में यदि कहीं डैमेज भी हो जाता है प्लास्टिक तो हमारे बीज को नुकसान नहीं पहुंचेगा, इसलिए इस प्लास्टिक को डबल करना काफ़ी ज़रूरी होता है।
सभी पैकेट्स के प्लास्टिक को डबल करने के बाद बारी आती है उसके मुंह को बंद करने की। तो मुंह को बंद करने के लिए जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि उसे मुंह को पूरा बंद नहीं किया जाता है, उसमें कॉटन लगाया जाता है, क्योंकि उसका जो हवाओं का जो आदान प्रदान है ये होते रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसमें फंगस तैयार होते हैं जो एक प्रकार का बैक्टीरिया ही होता है, तो उसे जीने के लिए इनमें हवाओं का संचार होना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होता है। इसलिए प्रत्येक पैकेट के मुंह पर एक कॉटन का जो छोटा-छोटा टुकड़ा होता है, कॉटन का बंडल, वो लगाया जाता है ताकि इसमें स्वच्छ हवाओं का आदान प्रदान होता रहे। दोस्तों अब अगले प्रोसेस में आपको जैसा कि देख पा रहे हैं इस ये मशीन की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस मशीन का नाम है ऑटोक्लेव मशीन। तो इसमें ये तैयार किए गए सभी पैकेट्स को स्टरलाइज किया जाता है। तो इसे आप स्टरलाइजर मशीन भी अपने भाषा में बोल सकते हैं, लेकिन यदि आप इसकी कीमत के बारे में जानना चाहते हैं तो ये पाँच हज़ार से लेकर के और लाखों रुपए तक के ये मशीन आते हैं। और ये आप सीधी भाषा में समझ ले तो ये बस एक प्रकार का कुकर है, तो सारा फंक्शन लगभग उसी का है, लेकिन इसे कुकर में डायरेक्ट नहीं तैयार किया जा सकता है क्योंकि इस मशीन के और भी बहुत सारे काम हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि इस मशीन में पहले जो साइड वाले वाल थे उसमें पानी डाला गया, क्योंकि ये अंदर से भाप बनाएगा, क्योंकि जैसे आप कुकर में इडली पकाते हैं ठीक उसी प्रकार इस गेहूं को दोबारा इसमें पकाया जाता है। पकाने के लिए दोस्तों इसके ऊपर एक मीटर लगा हुआ रहता है, उस मीटर में आपको शो करेगा इसमें 15 पीएसआई पर इसे डेढ़ से दो घंटे तक रखा जाता है स्टार्ट करके। स्टार्ट करने से पहले ढक्कन को अच्छी तरह से बंद किया जाता है, क्योंकि अच्छी तरह से ढक्कन बंद नहीं होने की स्थिति में इसके गैस निकल सकते हैं, तो आपके बीज के क्वालिटी पे इसका फर्क ज़रूर पड़ेगा। और दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मशीन स्टार्ट हो चुका है और लगभग थोड़े ही देर में इसका मीटर जो है 15 पीएसआई बताने लगा है। और इसके बाद ये ऑटोक्लेव मशीन है, ये 15 पीएसआई के बाद ऑटो कट हो जाता है। और इसमें मशीन के अंदर आपको डेढ़ से दो घंटे तक बीज को रखना है। दोस्तों बीज का ये प्रोसेस भी पूरा हो गया और ये दो घंटे मशीन में रखने के बाद अभी ये मशीन काफ़ी ज़्यादा गर्म है और बीज के जो पैकेट्स है ये भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है। तो इसे अब ज़रूरत होती है ठंडा करने की। तो दोस्तों ठंडा करने के लिए सबसे पहले मशीन से पैकेट को बाहर निकाल करके और पुनः इसे फर्श पर लगभग दो घंटा तक के लिए ऐसे ही अलग-अलग पैकेट्स को अलग-अलग स्थान पे रख देना होता है। और आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो कलर है ये बिल्कुल चेंज हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, जब डाला गया था तो वो बिल्कुल अच्छी तरह से ब्राउन भी नहीं हुआ था, लेकिन अभी जब मशीन से निकाल करके पैकेट को देखा जा रहा है तो ये बिल्कुल डार्क ब्राउन हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से फिर आपको मशीन के अंदर से सारे पैकेट्स को निकाल करके और फर्श पे फैला देना है ताकि ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए, क्योंकि अब इसमें बारी आती है मदर स्पॉन मिक्सिंग करने की। तो मदर स्पॉन मिक्सिंग करने के लिए ये बीज काफ़ी बिल्कुल ठंडा हो जाना बहुत ज़रूरी होता है।
दोस्तों, अभी जो मैं आपको विधि बता रहा हूँ ये व्यावसायिक बीज तैयार करने की विधि है, यानी कि जो आप फार्मिंग करते हैं, mushroom farming करते हैं, उसके लिए जो आपको स्पॉन की आवश्यकता होती है, ये वो स्पॉन तैयार किया जा रहा है। तो दोस्तों, आगे के स्टेप में आपको आवश्यकता पड़ेगा एक और मशीन की। दोस्तों, अभी जो आप मशीन देख पा रहे हैं इसमें लगभग ऊपर आपको तीन स्विच दिख रहे होंगे। तो ये तीनों स्विच का अलग अलग काम है और इस मशीन का नाम है लेमिनर एयर फ्लो मशीन। दोस्तों, गूगल में यदि आपकी इसकी कीमत के बारे में सर्च करेंगे तो ये बीस हज़ार से रुपये से लेकर के चालीस पचास हज़ार रुपये तक के आते हैं और अलग अलग कंपनियों के मशीनों के अलग अलग दाम होते हैं। तो जैसा कि मैं आपको बीज बनाना बता रहा हूँ तो इसमें आप देख पा रहे होंगे कि एक जो ब्लू कलर का जो लाइट जल रहा है ये यूवी लाइट है। जो हमारे बीज फर्श पे ठंडे किए जा चुके हैं उन बीज के पैकेट्स को यूवी लाइट के अंदर लगभग 20 मिनट तक रखा जाता है, क्योंकि 20 मिनट तक रखने के बाद उसके अंदर जो भी जर्म्स जो हैं वो बिल्कुल नष्ट हो जाते हैं यूवी लाइट में रखने से। और दोस्तों, यहाँ पे सबसे ज़्यादा अभी ये बारी आती है इसमें मदर स्पॉन मिक्सिंग करने की, तो इस समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। तो इस मशीन के अंदर ही आपको मिलता है एक लेबोरेटरी टाइप का माहौल और उससे पहले यहाँ शुद्धता और साफ़ सफाई का पूरा ख्याल रखा जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि स्प्रिट के बोतल से स्प्रिट कॉटन में लगा करके और जहाँ पे हमको इसमें मदर स्पॉन मिक्सिंग करना है उस जगह को अच्छी तरह से सफाई किया जा रहा है। साथ में आप बगल में एक लैंप रखा हुआ देख पा रहे होंगे, वो एक स्प्रिट लैंप है और इस लैंप को जला करके ही इसी के सामने में मदर स्पॉन जो है वो बीज के अंदर मिक्स किया जाता है। दोस्तों, स्पॉन के बारे में हम बात कर लेते हैं तो ये तीन स्टेप में तैयार किए जाते हैं। उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। यदि आप लोग उसके बारे में भी जानना चाहते हैं तो कमेंट करके हमको बताइएगा, मैं आपको अलग बताऊंगा। क्योंकि सबसे पहले मशरूम से तैयार किए जाते हैं इसके टिश्यू कल्चर, और टिश्यू कल्चर से तैयार होते हैं मदर स्पॉन, और मदर स्पॉन से तैयार होते हैं आपको व्यावसायिक बीज जो हैं, जो हम लोग खरीद करके और फार्मिंग में इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, अभी जो आप देख रहे हैं कि स्प्रिट लैंप को मशीन के अंदर ही जला के रखा गया है, क्योंकि इससे यहाँ आसपास में कोई भी किसी प्रकार का बैक्टीरिया नहीं आ सकता है। और नीचे फर्श को भी स्प्रिट से अच्छी तरह से साफ कर लिया गया है। और हाथ में अभी आप देख पा रहे होंगे कि ये मदर स्पॉन का पैकेट है। ये बिल्कुल आपको व्यावसायिक मशरूम के पैकेट की तरह ही दिखता है, लेकिन जो लोग इसे तैयार करते हैं वो लोग इसे अलग से तैयार करके रखते हैं, क्योंकि इसी कल्चर को उसके अंदर, वो सभी पैकेट के अंदर मिक्स किया जाएगा तो उसमें भी इसके फंगस तेज़ी से फैल जाते हैं। दोस्तों, अभी जो आप देख पा रहे हैं कि कितनी साफ़ सफाई से यहाँ पे काम किया जा रहा है, क्योंकि स्प्रिट से पहले वहाँ जो फर्श था उसको क्लीन किया गया और साथ ही हाथ में लगा करके स्प्रिट और हाथ को भी क्लीन किया गया है और स्प्रिट लैंप जला करके और उसके अंदर काम हो रहा है। ये जो आप मशीन देख पा रहे हैं इसके तीन फंक्शंस होते हैं, जिसमें से एक फंक्शन आपने जाना कि यूवी लाइट जलाना, यूवी लाइट से इसके सारे जर्म्स जो हैं वो बिल्कुल मर जाते हैं।
और अभी जो लाइट जल रहा है ये ट्यूबलाइट है, ये सिंपल ट्यूबलाइट होता है क्योंकि आपको काम करते समय वहाँ रोशनी की कमी नहीं होनी चाहिए। तो ये ये ट्यूबलाइट जला करके और इसमें काम हो रहा है। और इसके साथ ही इस मशीन में चल रहा है ब्लोवर, क्योंकि ब्लोवर जब तक चलते रहेगा और स्प्रिट लैंप जलते रहेगा यहाँ किसी प्रकार के बैक्टीरिया फैलने की कोई संभावना नहीं रह जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस मशीन का काम पूरा हो जाता है और आप देख पा रहे होंगे कि इसके अंदर मदर स्पॉन मिलाया जा रहा है। दोस्तों यह वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य यह था कि मेरे बहुत सारे व्यूअर्स ने हमसे सवाल किया था कि सर हम करना तो चाहते हैं लेकिन हमें स्पॉन नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों यदि एक तो बहुत सारे जगह पे एड्रेस का पता नहीं होता है और जहाँ पे एड्रेस का पता होता है वहाँ पर भी कभी-कभी सीज़न में, जैसे कि अभी जुलाई अगस्त का महीना आ रहा है, इस महीने में नए फार्मर्स भी इस पे प्रयास करते हैं क्योंकि इस टाइम में फेल्योर होने का चांसेस बिल्कुल न के बराबर रहता है। तो ऐसे सीज़न में बहुत सारे जगह पे स्पॉन आपको शॉर्ट हो जाएंगे, आप जाएंगे वहाँ पे जगह पे और पता चलेगा कि अभी तैयार नहीं है, तो फिर आपको वापस आना पड़ जाता है। तो ऐसे में आपकी फार्मिंग में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती है। और यह भी बीज सेलिंग का भी जो बिजनेस है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसमें भी बहुत सारे मुनाफा आप पा सकते हैं क्योंकि इसमें जो लागत खर्च है वो लगभग 50 से 60 रुपये किलो प्रति किलो आती है और इसकी सेलिंग प्राइस जो है वो लगभग 100 रुपये से लेके 120 रुपये किलो तक की है। तो इस प्रकार भी आप इसमें बहुत अच्छा मुनाफा पा सकते हैं और बीज इसके बहुत आसानी से सेल हो जाते हैं। तो दोस्तों अभी जो मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ ये रांची से शूट कर रहा हूँ और यदि किन्हीं को मशरूम का बीज तैयार करने के लिए प्रशिक्षण चाहिए होगा या मशरूम का बीज चाहिए होगा तो हमें जो ये वीडियो प्राप्त हुआ है ये Urmila agro mushroom products Ranchi के सौजन्य से प्राप्त हुआ है और आप उनसे संपर्क करके आप इसकी प्रशिक्षण भी पा सकते हैं और उनसे आप बीज भी खरीद सकते हैं। पूरा एड्रेस और मोबाइल नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां जा कर के आप देख सकते हैं। और यदि आप मशरूम उगाने के लिए जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने 5 वीडियो बना रखे हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने बताया कि mushroom farming के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप मशरूम के जो स्पॉन तैयार करना है उसका भी सेटअप आप ज़रूर लगाएं, क्योंकि इससे आपको डबल फ़ायदा होता है। एक तो आपको मशरूम के स्पॉन के लिए भटकना नहीं होगा और दूसरा मशरूम के सेलिंग के साथ साथ आप बीज सेल करके भी बहुत अच्छे प्राइस प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मदर स्पॉन मिलाने के बाद से पैकेट्स को अच्छी तरह से हिला करके और बीजों को आपस में मिक्स किया जा रहा है, क्योंकि जो ऊपर से डाला गया है मदर स्पॉन ये बीजों के साथ बीच में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो तेज़ी से फंगस फैलता है। और उस तैयार किए गए बीज को आपको रखना है स्टोर करके लगभग 10 से 15 दिनों तक के लिए बिल्कुल अंधेरे कमरे में, और वो भी सिलसिलेवार ढंग से, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं।
कभी भी एक पैकेट के ऊपर दूसरा पैकेट आपको नहीं रखना है, अलग-अलग सभी पैकेट्स को सटा करके आप रख सकते हैं। और जब आपको ज़रूरत हो तभी लाइट जलाएं, अन्यथा लाइट को ऑफ कर दें और कमरे का जो दरवाज़ा खिड़कियां हैं वो बिल्कुल बंद रखें और कमरे को बिल्कुल स्वच्छ रखें, बैक्टीरिया मुक्त रखें। तो दोस्तों इस प्रकार से कमरे में रखने के बाद आप पाएंगे कि लगभग 10 से 15 दिनों में उसमें फंगस पूरी तरह से फैल जाते हैं और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये बीज बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और नए।